नमस्कार, Real life रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पुदीने वाली लस्सी। पुदीना और दही दोनों हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए इस भयंकर गर्मी को दूर भगाते हैं और पुदीने और दही का लस्सी बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है पुदीना, एक कप दही, चीनी, काला नमक, भुना हुआ जीरा पाउडर और कुछ आइस क्यूब। अब हम लेंगे एक ग्राइंडर जार। सबसे पहले हम इसमें पुदीने के पत्तियों को डालेंगे। इसे मैंने धोकर अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक से दो चम्मच दही। अभी हम इसमें पूरा दही नहीं डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से लें। आपको जितना मीठा पसंद हो उतना आप चीनी इसमें डालें। इतने दही में दो से तीन गिलास लस्सी बनकर तैयार हो जाएंगे। अभी हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक और इसे हम बारीक पीस लेंगे। पुदीना हमारा पिस चुका है। अब हम इसमें बचा हुआ जो दही है उसे डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी। अब हम ढक्कन लगाकर इसे फिर से ग्राइंड करेंगे, जिससे कि दही अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए, दही हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। तो चलिए, लस्सी हमारा तैयार है। अब इसे हम सर्व करते हैं। गर्मी के सीज़न में हमें लस्सी ज़रूर पीना चाहिए, ये हमारे बॉडी को ठंडा रखता है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, कुछ Ice cubes. अगर आपके पास Ice cubes नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर। आप इसे भी अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। तो लीजिए, तैयार है पुदीने की लस्सी। तो देखा आपने कितनी आसानी से बन गया ये लस्सी। तो एक बार इसे आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें। इसे पीने से आपको गर्मी से बहुत राहत मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स करके हमें बताएं कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिले।